Hello friends, welcome to MRK study. देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे IOCL pipeline की, जो कि आपका एग्जामिनेशन होने वाला है सत्ताईस को, ठीक है। सत्ताईस मार्च को आपका एग्ज़ाम है, सभी को पता होना चाहिए। और जिन लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हुआ है, देखो शॉर्टलिस्ट नहीं हुए हैं कुछ लोग, और कुछ लोग, ज़्यादातर लोग मतलब जो भी हैं शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं, उनका एडमिट कार्ड आ चुका है, ठीक है। तो जो लोग शॉर्टलिस्ट नहीं हुए हैं उनको दिखा दिया गया होगा कि आप शॉर्टलिस्ट नहीं हो। यहाँ पे हम एस पी पी टी टेस्ट की बात करेंगे, क्योंकि आप एग्जामिनेशन आप दोगे उसके बाद एस पी पी टी टेस्ट देना पड़ेगा। ये क्या होता है, क्या लेके जाना है एग्जामिनेशन में, वो भी ज़रूरी है। एस सी एस टी वाले ट्रैवल पास, जो लोग एस सी एस टी के हैं वो ट्रैवल पास के लिए क्या करेंगे वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। और जो लेटरल एंट्री के हैं, जिन्होंने मतलब लेटरल एंट्री से डिप्लोमा कर रखा है, ठीक है, वो क्या करेंगे, ठीक है। ये चीज़ें हम देखने वाले हैं, तो पूरा वीडियो देखना भाई सभी लोग, और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। आपको IOCL की सारी अपडेट इसमें मिलती रहेगी इस चैनल पे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं फिर। यहाँ देखिए, यहाँ पे मैंने एक स्टूडेंट का एडमिट कार्ड खोल रखा है, ठीक है, ओपन कर रखा है, Indian Oil Corporation Limited pipeline division. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इन इसका जो एड्रेस है वो हटाओ, इसको बात नहीं करनी। एडमिट कार्ड रिटन टेस्ट, ठीक है। यहाँ पे हम बात करेंगे, जो भी चीज़ इंपॉर्टेंट है वो हम देखने वाले हैं। इनका जो एग्जामिनेशन है वो दस से ग्यारह बजे तक है, साढ़े ग्यारह बजे तक, ठीक है, डेढ़ घंटे का एग्जामिनेशन है। और रिपोर्टिंग टाइम आठ बजे आपको जाना है। देखो आठ बजे रिपोर्टिंग टाइम है तो पहले ही जाना, ठीक है, और कोई भी चीज़ दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मैं आपको पूरी चीज़ बता दे रहा हूँ। यहाँ पे आप जब एडमिट कार्ड ले जाओगे तो यहाँ पे आप सिग्नेचर करोगे, ठीक है, जैसे सिग्नेचर आपने पहले किया था। अब डियर कैंडिडेट यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं आपको, ये एक बार हम देख लेते हैं इसको, इसमें ही सारा कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम जूम कर लेते हैं और जूम करके हम पढ़ लेते हैं इनको, और ज़रूरी है सारे इंस्ट्रक्शन, क्योंकि इंस्ट्रक्शन फालतू में तो नहीं दिए रखे होते हैं, कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट होता है। देखो, with reference our notification is for for requirement is non executive position in a pipeline division publish in Indian Oil website at a W W W dot I O C L dot com twenty four one two thousand twenty two vide advertisement number. ये based on the information furnished by you in online portal, ये इनकी साइट है, ठीक है, जो IOCL pipeline की है। You have been shortlisted appearing written test which is schedule सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस। देखो मैं आपको हिंदी में भी बता दूं साथ में ये क्या कहना चाह रहा है।
देखिए ये कहना क्या जा रहा है आपको, 24/1/2022 को ये नोटिफिकेशन निकला था और जिसका एग्जामिनेशन है वो 27/3/2022 को है, ठीक है, सत्ताईस तीन, सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस को है। अब यहाँ पे क्या है कि जो एग्जामिनेशन आपको शॉर्टलिस्ट जो करे गए हैं उनको देखो शॉर्टलिस्ट लिखा है, उनका एग्जामिनेशन 27/3 को, जो शॉर्टलिस्ट नहीं करेंगे उनका एग्जाम है ही नहीं कुल मिला के, ठीक है। उनकी जो साइट है वो ये वाली है, ठीक है, ये ध्यान रखना। देखिए भाई अब नेक्स्ट देखते हैं दूसरा नंबर। सेकंड नंबर पे क्या कह रहा है, you are advise, advice in one once again thoroughly go through the eligible criteria for the post applied published www.iocl.com and mention above. Only those candidate who meet the notify eligibility criteria for the respective post need to come for written test and subsequent selection process. If the any stage of selection process it is found that the candidate not be not meeting the eligible criteria, her his her candidate shall be rejected. देखिए इसमें वो ये कह रहा है कि आपके द्वारा जो एप्लीकेशन भरा गया है, ठीक है, वही आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए। जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है वो सही होना चाहिए। अगर वो डॉक्यूमेंट सही नहीं हुए तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब आगे हम तीसरा पॉइंट देखते हैं, you are advise appear to the written test the date time and venue mention of the candidate coming late for the written test shall not be allowed sit in the written test after its commencement, ठीक है। देखो मैं आपको बता दूं तीसरे पॉइंट में क्या कह रहा है। तीसरे पॉइंट में कह रहा है कि अगर आप एग्जामिनेशन में लेट होते हो, ठीक है, अगर डेट पे नहीं आते हो एग्ज़ाम, जिस डेट, जिस डेट पे आपका एग्ज़ाम है सत्ताईस को, ठीक है, जैसे आठ बजे है तो आपको सात बजे पहुंच जाना है वहाँ पे, ठीक है, और लेट हो जा रहे हो तो फिर उसके बाद एग्जामिनेशन में एंटर नहीं करने दिया जाएगा, ठीक है, ये चीज़ हो गई। ये चौथा जो पॉइंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए candidate who have applied for the post of engineering assistant, assistant and have diploma in engineering through lateral entry must ensure the lateral entry is the through ITI only minimum 1 year. उसके बाद देखिए lateral entry in diploma in engineering through the then through ITI are not eligible and it is case in candidate has done diploma engineering through lateral entry other than ITI, such candidate need not be not come for the written test. देखिए इसका मतलब क्या है, देखिए इसमें कहा गया है कि जिन लोगों ने डिप्लोमा किया है लेटरल एंट्री से, देखो लेटरल एंट्री एलिजिबल है, ठीक है, लेटरल एंट्री क्या है, एलिजिबल है, लेटरल एंट्री एलिजिबल है मान, लेकिन आईटीआई की बात करा हो, आईटीआई अगर आपने एक साल की भी कर रखी है या फिर दो साल की कर रखी है, एक साल की भी चलेगी और दो साल की भी चलेगी, ठीक है। टू ईयर आईटीआई करा हुआ है, वन ईयर, ठीक है, both are apply, both are eligible. But लेकिन आपने अगर जैसे ग्रेजुएशन कर लिया है उसके बाद आपने डिप्लोमा किया है तो वो एलिजिबल नहीं होगा, ठीक है। ये आईटीआई के बाद ही एलिजिबल करा गया है इन लोगों ने, तो सीधे सीधे साफ साफ कह दिया है, आप पढ़ लेना इसको सही तरीके से एक बार, ठीक है। तो जो लोग आईटीआई करे हुए हैं, आईटीआई करने के बाद डिप्लोमा किया है लेटरल एंट्री से, तो एलिजिबल है। बाकी सारे लोग जितनों भी ग्रेजुएशन कर लिया है, कुछ भी कर लिया हो, ठीक है, वो नहीं जाना एग्जामिनेशन में, होगा ही नहीं कुछ आगे, ठीक है। फालतू में फिर टाइम बर्बाद करोगे अपना। पाँच में देखिए, पाँच पॉइंट में देखिए क्या है, फाइव पॉइंट में देखिए क्या लिखा है, यहाँ हम देखते हैं फाइव पॉइंट में, candidate is required to carry ID ID proof एक ले जाना है आपको रिटन टेस्ट में, ठीक है। जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, एक दो कार्ड ले जाना ज़रूर। वेल एज स्किल प्रोफेंसी, देखो यहाँ पे कह रहा है एसपीपीटी का मतलब क्या होता है, एसपीटी का मतलब होता है स्किल प्रोफेंसी फिजिकल टेस्ट, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म होती है एसपीपीटी की, मतलब इसमें क्या होता है कि स्किल टेस्ट में आप कुछ क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे और आपको प्लांट से रिलेटेड कुछ चीज़ें पूछ ली जाएंगी वहाँ पे, ठीक है, कि आपको कुछ आता भी है या नहीं आता है, तो स्किल टेस्ट उसको बोलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वालिफाई नेचर का होता है कुल मिला के, ठीक है। The original ID shall be checked and verified during test. Original ID आपके पास होनी चाहिए, उसके बाद ये टेस्ट होगा, उसके बाद आप एंटर कर पाओगे। एक सेल्फ अटेस्टेड फोटो, एक सेल्फ अटेस्टेड फोटो ले जाना। The same shall also be collected along the admit card before the written test. देखो एडमिट कार्ड की दो तीन फोटो कॉपी करवा लेना, जैसे अगर एस पी टी पी टेस्ट होगा ना, एस पी पी टेस्ट, वहाँ पे आपको ये लगेगा, ठीक है। मैं अभी से आपको सब कुछ बता रहा हूँ, बाद में दिक्कत ना हो कि सर मेरा एडमिट कार्ड अब नहीं निकल रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, ठीक है। Valid ID proof like Aadhaar card या फिर पैन कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, इन चीज़ों में से लेटर ले जा सकते हो। फिर वोटर कार्ड वो आपके पास होना चाहिए, ठीक है। पासपोर्ट भी चलेगा। Shall not be accepted. Candidate without valid photo ID proof will not be allowed appear in the written test, ठीक है। अगर आपके पास आईडी नहीं है और एडमिट कार्ड नहीं है तो आपको एंटर नहीं करने दिया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ हो गई यहाँ पे। आगे देखते हैं सिक्स नंबर पॉइंट में क्या है। Photograph and signature of candidate should tally match with the photograph and signature uploaded in the portal at the time of submission application. देखो फोटोग्राफ, जो फोटोग्राफ है और सिग्नेचर है वो मैच होने चाहिए, ये ना कि आप दूसरा कोई सिग्नेचर मार दिया और उल्टा सीधा कर दिया, मैच होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ हो गई। सातवां पॉइंट देखिए, सातवां पॉइंट में कह रहा है candidate possessing higher qualification than prescribed as mention in the notification of vacancy publish in IOCL shall not be considered. देखो जिन लोगों ने जैसे डिग्री कर रखा है, डिप्लोमा के बाद डिप्लोमा प्लस लोग बीटेक कर लेते हैं, ठीक है, तो बीटेक नहीं चलेगा इसमें, ठीक है, ओनली डिप्लोमा चलेगा। तो बी अगर आपने ग्रेजुएशन कर भी लिया है, कुछ भी कर लिया हो, अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो वहाँ पे आपको मेंशन नहीं करना है, वहाँ पे आपको बताना नहीं है कि मैंने बीटेक कर लिया है या फिर मैंने कुछ हायर क्वालिफिकेशन कर लिया है, तो बताना नहीं, ठीक है, ये चीज़ आपको मैं क्लियर बता दे रहा हूँ। आठवां पॉइंट देखिए, selection process will consist of written test, skill proficiency, physical test, S P P T, S P P T shall be qualifying nature only. तो ये जो टेस्ट है वो क्वालिफाइंग नेचर ओनली होगा। However final merit list be prepared based on the mark secured in written test. जो बनेगी मेरिट लिस्ट बनेगी वो रिटन टेस्ट के ऊपर ही बनेगी, ठीक है, इस एस पी पी टेस्ट के लिए नहीं बनेगी। फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है एक बाद में, ठीक है। Those candidate who are consider fit and S P P T test. चलो अब आगे देखते हैं नाइन वाला, नाइन वाला पॉइंट क्या है, रिटन देखिए नाइन वाला पॉइंट देखिए, written test shall be objective type. जो रिटन टेस्ट होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, ठीक है, जिसमें चार ऑप्शन आएंगे आपके, ठीक है, जिन लोग पहले पहली बार दे रहे हैं जो लोग, ठीक है, उसके लिए बता रहा हूँ, चार ऑप्शन आएंगे और एक ऑप्शन के लिए एक, जैसे एक क्वेश्चन के लिए एक, एक आंसर मिलेगा, ठीक है, मतलब सॉरी एक क्वेश्चन का एक नंबर मिलेगा आपको, ठीक है। Candidate has the choose correct option, there shall be no negative marking. यहाँ पे निगेटिव मार्किंग आपकी नहीं होने वाली है, बहुत अच्छी बात है, तो आप सारे के सारे कर सकते हैं, ठीक है, जितने भी सौ हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे आपके मान लो, ठीक है, तो आप हंड्रेड के हंड्रेड करके आ सकते हो, ठीक है। ड्यूरेशन टेस्ट will be नब्बे मिनट, तो नब्बे मिनट आपके होने वाले हैं, मतलब डेढ़ घंटा, ठीक है, ये चीज़ होगी। बारह, the candidate selection process will written test modalities are already mention in the website notification I O C L dot com. The candidate not notification of vacancy is also available at, आपको देखो कोई भी अगर कुछ भी देखना है तो इस साइट पे आप देख सकते हो, ठीक है, ये चीज़ है। आगे देखते हैं, देखिए भाई थर्टीन में देखिए, candidate who are shortlisted S P P T test form from written test has to appear S P P T test on the next day of written test as communicated on the day. देखो मैं आपको बता दूं, देखिए एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूं, सिंपली देखना, देखो यहाँ पे ये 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 बोल रहे हैं, बोलना चाह रहे हैं, ये तेरह बजे जो लिखा है, ठीक है, पॉइंट में ये कह रहा है कि आपने अगर रिटन टेस्ट दिया है, आप रिटन टेस्ट दे रहे हैं तो उसके नेक्स्ट डे, ठीक है, इसमें लिखा हुआ देखिए नेक्स्ट डे नेक्स्ट डेट पे आपका ही एस पी पी टी टेस्ट होने वाला है, तो एस पी पी टी टेस्ट की तैयारी पहले से ही करना करके चलना है, ठीक है। मेजरमेंट है या फिर कुछ प्लांट से क्वेश्चन है, वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये नेक्स्ट डे होने वाला है, मतलब लेकिन यहाँ पे जो डेट दे रखी है आपको पंद्रह दो दो हज़ार इक्कीस और सोलह दो दो हज़ार इक्कीस, ये गलत दे रखी है, ठीक है, इसमें गलत दे रखी है, मैं आपको पहले ही क्लियर बता दे रहा हूँ। ये जो एग्जामिनेशन आपका अगर सत्ताईस को है तो मे बी अट्ठाईस को, सत्ताईस को ही आपका रिजल्ट आ जाए, ठीक है, और अट्ठाईस को आपका S P P T test हो जाए, और एस पी पी टेस्ट नहीं होगा तो आपको एग्जामिनेशन जो एस पी पी टी टेस्ट है वो डेट बता दी जाएगी, ठीक है, तो मेंशन कर दिया जाएगा, बाद में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, मैं बता दूंगा सारी चीज़ें। Candidate all advise to come prepared according to make the their own arrangement, मतलब आपको एस पी पी टेस्ट जो देने आना पड़ेगा, एस पी पी टी टेस्ट, ठीक है, वो खुद के अरेंजमेंट से आना पड़ेगा, खुद के किराए से, वो कुछ दे नहीं देने वाले नहीं है इसमें, ठीक है। This admit card should be mandatorily brought to the examination center and handed over the handed over to the room invigilator failing which entry। अरे ये तो सब कुछ वही है, देखो एडमिट कार्ड लेके आओगे तो वो कुछ चेक करेगा, ठीक है, सारी चीज़ें हैं। Candidate should be carry passport size colour photo, देखो आपको क्या ले जाना है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो ले जाना है, ठीक है, कम से कम दो से तीन फ़ोटो ले जाना, और कलर फोटोग्राफ, एसपीपी टेस्ट होगा उसके बारे में हम बता देंगे शुरू में, ठीक है, क्या क्या लेके जाना है। बाकी यहाँ पे हम देख लेते हैं, वन पासपोर्ट साइज फ़ोटो यहाँ पे दे रखा है, photograph and bell ball pen लेके जाना है, एक ब्लू ब्लैक जो भी है, ठीक है, ब्लैक पेन या ब्लू पेन ले जाना है। उसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर में carrying of note books, carrying of notebooks, calculator and ये चीज़ आपको नहीं ले जानी है, ठीक है, ये चीज़ नहीं ले जानी, कैलकुलेटर या कुछ नकल करने वाली चीज़ें ये नहीं ले जानी है। यहाँ देखिए सत्रह में candidate appearing S P P test be required to original document. देखो एस पी पी टेस्ट जब होगा ना आपका, तो आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, जैसे आईटीआई अगर किया है तो आईटीआई, डिप्लोमा कराया तो डिप्लोमा, ठीक है, N C S C V T और S C V T diploma होना चाहिए आपका, इसमें कह दिया है इसने, ठीक है, इसने सीधे सीधे कह दिया कि एन सी वी टी या S C V T diploma certificate होना चाहिए आपका, ठीक है, और कुछ भी नहीं दे रखा। Matric certificate for the date of birth and caste tribe certificate, E W S, S C S T certificate. देखो S C S T certificate मैं आपको बता दूँ बहुत ज़रूरी है, किस टाइप का लगेगा वो वो भी मैं आपको बता दूंगा कि S C S T certificate कौन सा लगेगा, ठीक है, पाइपलाइन के लिए। चलिए और यहाँ पे देखते हैं, ये चीज़ होगी without original document shall not be allowed in appear S P test. ध्यान रखना कि अगर आपने अगर अगर आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं ले जाते हैं तो आप यहाँ पे कंसिडर मतलब एप्लीकेबल नहीं होंगे और अलाउड नहीं किया जाएगा, ठीक है, ये चीज़ हो गई।
और ध्यान रखना, देखो मैं आपको सीधे सीधे बता दूं, अगर ट्रैवल पास आपको लेना है तो S C S T certificate आपके पास होना चाहिए। तो आपको ट्रैवल पास का मैं आपको एक अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है, जिसमें 30 किलोमीटर से अगर आपका घर 30 किलोमीटर से ज़्यादा है तो आपको ट्रैवल पास मिल जाएगा, ठीक है। और सेकंड स्लीपर का मिलेगा, या स्लीपर का मिल जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ट्रेन का। तो ये चीज़ें मिलने वाली हैं एस सी एस टी वालों को। एक पास मिलेगा, पास का मतलब आप टिकट कर लोगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, परेशान मत होना। ये एक दूसरा वीडियो बनाऊंगा, एस सी एस टी वाले जो हैं, ठीक, उनके लिए ट्रैवल पास जो होता है उसका वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, जिससे आपको क्लियर समझ में आ जाएंगी चीज़ें, ठीक है। ये चीज़ होने वाली हैं और ठीक है, बस यही चीज़ें हैं, इसमें ज़्यादा नहीं है कुछ भी, मैंने पढ़ लिया था, ठीक है। अब कुछ चीज़ें हैं जैसे एस सी एस टी वाले हैं, फिर ओ बी सी वाले जो भी लोग हैं उनमें हम देख लेते हैं एक कास्ट सर्टिफिकेट कैसा होना चाहिए, ये चीज़ें कैसी होनी चाहिए, तो वो हम देखेंगे एक अलग स्पेशली वीडियो में अलग से देखें देखने वाले हैं कि क्या होगा। देखो सबसे पहले मैं ट्रैवल का कुछ बता दूंगा आपको। एक ट्रैवल का जो PDF है, ठीक है, एक ट्रैवल फॉर्म है, वो कैसे मिलेगा आपको, कहाँ से मिलेगा, वो आपको मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो ट्रैवल वाला आएगा, ट्रैवल एस सी एस टी का ट्रैवल पास है, वो कैसे डाउनलोड करना है आपको, कहाँ से करना है, क्या करना है, क्या भरना है उसके अंदर, वो ज़रूरी है, ठीक है। चलिए, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो भाई लाइक ज़रूर करना, चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अगर सारी नोटिफिकेशन आपको इसी पे मिलेंगी IOCL की।